नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आपके लिए जो कहानी लाई हूँ, उसका शीर्षक है पहलवान नाई। तड़कापुर गाँव में झुमरू नाम का एक दुबला पतला कमज़ोर नाई रहता था। उसकी कमज़ोरी के कारण ज़्यादातर गाँव वाले उसका मज़ाक उड़ाते और फ़ायदा उठाते थे। आज झुमरू अपनी दुकान खोलकर बैठा ही था कि तभी गाँव के दो बिगड़ैल बिल्ला और जग्गू उसकी दुकान पर जाकर बोले, क्या हाल है झुमरू भैया? सब कुछ ठीक है ना? आज तो बड़े चमक रहे हो। लगता है भाभी जी ने आज अपने हाथों से तुम्हारे बालों में तेल लगाया है। जग्गू बोला, बिल्कुल सही कहा बिल्ला, आज हमारा भैया बिल्कुल सलमान खान की तरह लग रहा है। देख नहीं रहा, सिर्फ़ सलमान खान की तरह ही नहीं लग रहा है, बल्कि मुझे तो लगता है झुमरू भैया की बॉडी भी बिल्कुल सलमान खान की तरह ही हो गई है भैया। इतना कहकर जग्गू और बिल्ला हंसने लगते हैं और मज़ाक उड़ाते हैं। जग्गू बोला, अरे ऐसा मत बोलो भैया, झुमरू भैया का हो कहीं गुस्सा आ गया तो हमें लेने के देने पड़ जाएँगे। बिल्ला बोला, सही कहा यार जग्गू, कहीं गलती से झुमरू भैया ने हमें एक थप्पड़ लगा दिया तो फिल्मी स्टाइल में दांत बाहर निकल जाएँगे। झुमरू बोला, भाई तुम दोनों को बाल कटवाने हैं क्या? बिल्ला बोला, बाल भी कटवाने हैं और शेप भी बनवानी है, पर ध्यान रखना झुमरू भैया, आज हम दोनों को चेहरे पर फेशियल भी करवाना है। वो क्या है ना, गाँव के मुखिया की बेटी की आज शादी है और हम दोनों को शादी में सबसे सुंदर दिखना है। इतना कहकर दोनों कुर्सी पर बैठ गए। झुमरू ने एक एक करके उन दोनों की शेव और बाल बना दिए। जग्गू और बिल्ला ने अपने चेहरे पर खूब महँगा मसाज भी करवाया। झुमरू बोला, आप दोनों के पाँच सौ रुपए हो गए। जग्गू बोला, बस पाँच सौ रुपए? मुझे तो लगा कि हम दोनों के चेहरे पर फेशियल करने के लिए तुम पाँच हज़ार लोगे। झुमरू बोला, आप दोनों ने चेहरे पर जो फेशियल करवाया है वो थोड़ा महँगा है, उसकी क्रीम बहुत महँगी आती है। जग्गू बोला, सोच लो, कुछ और ज़्यादा कर लो पैसे। झुमरू बोला, आप क्यों मेरा मज़ाक उड़ा रहे हैं? जग्गू बोला, अरे क्या तुम हमारी भाभी लगती हो जो तुम्हारा मज़ाक उड़ाएँगे भाई? झुमरू बोला, मैंने आप दोनों से बिल्कुल मुनासिब पैसे मांगे हैं, भला मैंने गाँव के किसी आदमी से कभी ज़्यादा पैसे लिए हैं क्या? जग्गू बोला, ठीक है बिल्ला, इन्हें पाँच सौ दे दो। जग्गू के इतना बोलते ही बिल्ला ने झुमरू के पाँच थप्पड़ जड़ दिए और जग्गू ने झुमरू के मुँह पर दो मुक्के मार दिए। बेचारा कमज़ोर झुमरू ज़मीन पर गिर गया। बिल्ला बोला, झुमरू भैया देखो पूरे पाँच सौ दिए हैं, देखो पाँच थप्पड़ मैंने मारे और जग्गू ने तुम्हारे मुँह पर दो घूसे लगाकर दो शून्य बना दिए। याद रखना, आइंदा हमसे पैसे मांगे तो तेरी दुकान को तोड़कर यहाँ तंबू बना लेंगे। बड़ा आया हमसे पैसे मांगने वाला, डेढ़ पसली कहीं का। इतना कहकर वो दोनों वहाँ से चले गए। झुमरू बेचारा आँखों में आँसू लिए बैठ गया।
शाम को झुमरू अपनी दुकान बंद करके घर चला गया। उसके चेहरे पर चोट के निशान देख उसकी पत्नी शर्मिली गुस्से से बोली, तुम्हारे चेहरे पर ये चोट के निशान कैसे हैं? झुमरू बोला हम्म कुछ नहीं, सुबह दुकान जाते वक्त पैर फिसल गया था और मैं गिर गया। शर्मिली बोली, मुझे क्या बेवकूफ़ समझा है? शक्ल से ही लग रहा है किसी ने तुम्हारे मुँह पर ज़ोर ज़ोर से मुक्के मारे हैं। झुमरू बोला, जब सब जानती हो तो फिर क्यों पूछ रही हो? शर्मिली बोली, मेरी समझ में नहीं आता कि आखिर आप इतने डरपोक क्यों हैं? गाँव वाले आपका मज़ाक उड़ाते हैं। जिसकी मर्ज़ी होती है वो आपको पीट कर चला जाता है। आप कुछ कहते क्यों नहीं? झुमरू बोला, कैसे कहूँ, मैं और लोगों की तरह शक्तिशाली नहीं हूँ। मैं कितना दुबला पतला हूँ। गाँव के लोग मुझे डेढ़ पसली कहकर बुलाते हैं। शर्मिली बोली, अरे, आप दुबले पतले हैं तो क्या हुआ? क्या दुबले पतले लोगों के अंदर ताकत नहीं होती? लड़ने के लिए हिम्मत नहीं होती? तुम्हारे अंदर तो वो भी नहीं है। आप खड़े खड़े मेरा मुँह क्या देख रहे हो? चेहरे की सूजन बढ़ रही है, जाओ डॉक्टर बाबू को दिखा कर आओ। शर्मिली की बात सही थी। झुमरू को वास्तव में दर्द हो रहा था। झुमरू चुपचाप घर से निकलकर डॉक्टर मुरारी के घर पर चला गया, मगर मुरारी के घर जाकर वह हैरान रह गया। झुमरू बोला, अरे मुरारी जी, आपका कमरा तो किसी साइंटिस्ट के कमरा जैसा हो गया है। डॉक्टर मुरारी बोले, दरअसल मुझे डॉक्टरी करने के साथ साथ प्रयोग करने का भी बहुत शौक है। झुमरू, खैर छोड़ो, ये बताओ कैसे आना हुआ? झुमरू बोला, मेरे चेहरे में बहुत दर्द हो रहा है। झुमरू के कहने पर डॉक्टर मुरारी ने झुमरू के चेहरे को गौर से देखा। डॉक्टर मुरारी बोले, आज तुम्हें फिर से किसी ने पीटा है और मेरा ख्याल है कि तुम्हें किसी और ने नहीं, जग्गू और बिल्ला ने ही पीटा है। झुमरू बोला, ये आपने बिल्कुल सही पहचाना। एक तो उन लोगों ने मेरे पैसे नहीं दिए, ऊपर से मुझे मारा वो अलग। डॉक्टर मुरारी बोले, क्या उन्होंने पैसे भी नहीं दिए और तुम्हें पीटा अलग से? आखिर तुम इतना डरते क्यों हो? क्या तुम्हें गुस्सा नहीं आता? झुमरू बोला, बहुत आता है, मन तो करता है कि उन दोनों का मुँह तोड़ दूँ, लेकिन मैं जानता हूँ अगर मैं ऐसा करूँगा तो और ज़्यादा मार खाऊँगा। वैसे आप इसमें क्या बना रहे हैं जिसमें से धुआँ निकल रहा है? डॉक्टर मुरारी बोले, ये एक ऐसी दवाई है जिसे पीकर इंसान इतना शक्तिशाली हो जाता है कि एक मुक्के से वो चट्टान को भी तोड़ सकता है। डॉक्टर की बात सुनकर झुमरू हैरत में पड़ गया। झुमरू बोला, अगर ऐसा है डॉक्टर साहब तो ये दवाई मुझे पिला दीजिए। डॉक्टर मुरारी बोले, पागल हो गए हो क्या? पहले ये जानवरों के ऊपर प्रयोग किए जाते हैं, इंसान के ऊपर नहीं। कहीं तुम्हें कुछ हो गया तो मुझे जेल जाना पड़ेगा। झुमरू बोला, ठीक है डॉक्टर साहब, तो आप एक काम कीजिए, मुझे कुछ दवाई लिख दीजिए ताकि मेरा दर्द कम हो जाए। झुमरू के कहने पर डॉक्टर मुरारी ने कुछ टैबलेट दे दी। झुमरू को गोली खाकर आराम मिल गया और झुमरू अपने घर चला गया।
कुछ दिन ऐसा ही चलता रहा। एक दिन झुमरू अपनी पत्नी के साथ बाज़ार से लौट रहा था कि तभी जग्गू की बाइक शर्मिली से जा टकराई। शर्मिली, जग्गू और बिल्ला नीचे गिर गए। झुमरू बोला, ये क्या हरकत है बिल्ला भैया, देखकर नहीं चल पाते क्या? तुम्हारी वजह से मेरी पत्नी को चोट लग गई। बिल्ला और जग्गू उठकर खड़े हो गए। बिल्ला बोला, क्या बोला डेढ़ पसली? खुद तो अंधों की तरह चल रहा है सड़क पे और हमें धौस दे रहा है। जग्गू बोला, लगता है पाँच सौ भूल गया, इसे फिर से पाँच सौ देने होंगे। इतना बोलकर दोनों ने झुमरू को पकड़ लिया। झुमरू बोला, ऐसा मत करो, मेरी पत्नी के सामने मुझे मारोगे तो मेरी बेइज्जती हो जाएगी। शर्मिली दर्द से कराते हुए बोली, छोड़ दो मेरे पति को, एक तो अंधाधुंध फुल रफ्तार से होकर बाइक चला रहे हो, तुम्हारी बाइक मेरी कमर से टकराई, माफ़ी मांगने की बजाय ऊपर से अकड़ दिखा रहे हो, मैं तुम दोनों की शिकायत मुखिया से करूँगी। बिल्ला बोला, ऐसा क्या? ठीक है, कर दो, मुखिया हमारा क्या बिगाड़ लेगा, वो खुद हमारे पिता से उधार मांगने आता है। मत भूलो, मेरे पिता और बिल्ला के चाचा इस गाँव के जमींदार हैं। वैसे भाभी, तुम्हारी कमर इतनी नाजुक है तो हम क्या करें? जग्गू बोला, अरे शर्मिली भाभी, डेढ़ पसली में क्या रखा है, हम दोनों से दोस्ती कर लो, तुम्हें रानी बनाकर रखेंगे, रानी। झुमरू बोला, ये क्या बकवास कर रहे हो तुम दोनों, तुम्हें शर्म नहीं आती, मेरे सामने ही मेरी पत्नी को छेड़ रहे हो। जग्गू बोला, हाँ छेड़ रहे हैं तो क्या कर लेगा बे। बिल्ला बोला, यार क्यों इस डेढ़ पसली से खामखा बात करके अपना वक्त बर्बाद कर रहा है, झाड़ दे दो तीन। बिल्ला के कहने पर जग्गू ने दो तीन थप्पड़ झुमरू के गाल पर जड़ दिए और झुमरू का मज़ाक उड़ाते हुए वहाँ से चले गए। शर्मिली बोली, जब तुम सड़क पर इन लड़कों से मेरी रक्षा नहीं कर सकते तो तुम्हारे पति होने का क्या फ़ायदा, डूब मारो चुल्लू भर पानी में। इतना कहकर शर्मिली गुस्से से वहाँ से चली गई। झुमरू रात तक वहाँ गुस्से की हालत में खड़ा रहा। रात को झुमरू अपने घर की ओर जाने लगा, तभी उसकी नजर डॉक्टर मुरारी के घर पर पड़ी। झुमरू तुरंत मुरारी के घर के अंदर गया। झुमरू वही ताकत की दवाई उठाकर घर लेकर आ गया। अगले सुबह वह बगैर कुछ खाए पिए घर से बाहर आकर उस शीशी को जेब से निकालते हुए गुस्से में अपने आप से बोला, झुमरू, बिल्ला और जग्गू ने मेरा जीना हराम कर रखा है। कल तो इन दोनों ने हद कर दी, मेरी पत्नी के सामने मुझे बेइज्जत कर दिया। मैं उन दोनों को नहीं छोड़ूँगा। उन दोनों को ही क्यों, पूरा गाँव मेरा मज़ाक उड़ाता है, मैं सबको सबक सिखाऊँगा। इतना बोलकर झुमरू शीशी पीने ही वाला था कि तभी वह खुद को बड़बड़ाते हुए बोला, ये मैं क्या कर रहा हूँ? डॉक्टर मुरानी ने कहा था कि इसका प्रयोग सबसे पहले जानवरों में किया जाएगा, लेकिन मेरी ज़िंदगी भी तो किसी जानवर से कम नहीं है। जब भी किसी का दिल चाहता है जानवर की तरह मुझे पीट कर चला जाता है। मैं एक काम करता हूँ, इसको आधा ही पीता हूँ, जो होगा देखा जाएगा। इतना कहकर झुमरू ने आधी शीशी पी कर जेब में रख ली, मगर उसे अपने अंदर कोई भी परिवर्तन महसूस नहीं हुआ। झुमरू बोला, अरे, मुझे तो कुछ महसूस ही नहीं हो रहा, ऊपर से मुझे भूख और लग रही है, जेब में खाने के लिए पैसे नहीं है, चलो चाय पीकर ही गुजारा कर लेता हूँ। झुमरू गाँव में एक चाय की दुकान पर आकर चाय वाले से बोला, एक चाय देना भैया। चाय वाला बोला, क्या हाल है तुम्हारे भैया? सुना है कल बिल्ला और जग्गू ने तुम्हारी पत्नी के सामने तुम्हें पीट दिया। इतना कहकर चाय वाला हंसने लगा। झुमरू ने अपनी मुट्ठियाँ गुस्से से बाँध ली। तभी वहाँ जग्गू और बिल्ला हँसते हुए आ गए। जग्गू बोला, ओए, एक कप चाय हमें भी पिला दो भैया। चाय वाला बोला, चाय के पैसे? जग्गू, पैसे तो है ना? जग्गू बोला, पैसे हमारे झुमरू भैया देंगे, समझे? झुमरू बोला, लेकिन मेरे पास सिर्फ़ एक ही चाय का पैसा है। जग्गू बोला, हमें इससे क्या मतलब, पैसे तो तू ही देगा। चाय वाला बोला, अरे बहस मत करो झुमरू भैया, अभी नहीं है तो बाद में दे देना। झुमरू बोला, ये कैसी बात कर रहे हो तुम, मैं सिर्फ़ अपनी चाय के पैसे दूँगा। चाय वाला बोला, अरे मैं तो इसलिए बोल रहा हूँ कि ये दोनों तुम्हें खामखा पीट देंगे, आज तुम्हें इतना गुस्सा क्यों आ रहा है? चाय वाले के कहने पर झुमरू सोच में पड़ गया। ये सच था कि दवाई पीने के बाद झुमरू को बेहद गुस्सा आ रहा था। तभी अचानक देखते ही देखते झुमरू की शर्ट फट गई और झुमरू के हाथों के मसल्स निकल आए। यह देखकर चाय की दुकान पर मौजूद सभी लोग हैरत में पड़ गए। झुमरू बोला, तुम दोनों ने कल मेरी पत्नी के सामने बहुत बेइज्जती की है ना, अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा। झुमरू का शरीर देखकर जग्गू और बिल्ला थर-थर कांपने लगे। जग्गू बोला, अरे इसको क्या हो गया? बिल्ला, ये कमजोर नाई पहलवान कैसे बन गया? तभी झुमरू ने उन दोनों को बुरी तरह पीट दिया। बिल्ला और जग्गू की पसलियाँ तोड़कर झुमरू गुस्से से चाय वाले से बोला, क्यों रे, तुझे बड़ी हँसी आ रही थी ना मुझे देखकर? तब चाय वाला बोला, अरे नहीं झुमरू भैया, हम तो आपकी भलाई के लिए बोल रहे थे, हम सब आपके साथ हैं। झुमरू बोला, आते ही तूने मेरा मजाक उड़ाया था, उन दोनों से कुछ कहने की बजाय तू मुझसे ही चाय के पैसे मांग रहा था ना? इतना कहकर झुमरू ने लातों और घूसों से चाय वाले का मुँह लाल कर दिया। चाय वाला बेहोश होकर गिर गया। पूरे गाँव में हाहाकार मच गया। कुछ ही देर में गाँव का जमींदार चौधरी अपने आदमियों को लेकर गुस्से से झुमरू के घर पहुंचकर उसकी पत्नी से बोला, कहाँ है तेरा पति झुमरू? उसने मेरे भतीजे और बेटे को इतनी बुरी तरह मारा है कि उसकी पसलियाँ तक तोड़ दी।
शर्मिली बोली, ये कैसी बात कर रहे हैं आप चौधरी जी? मेरे पति तो बेहद दुबले पतले और सीधे इंसान है। उल्टा तुम्हारे बेटे और भतीजे ने कल बाइक से मेरी पीठ पर चोट मार दी और मुझे छेड़ा। जमींदार बोले, अरे बकवास मत कर शर्मिली। अरे पूरे गाँव में तेरा पति सबको बेदर्दी से पीट रहा है। अचानक वहाँ झुमरू आ जाता है। झुमरू को देखकर चौधरी थरथर कांपने लगता है और अपने आदमियों से बोला, अरे आओ, निकाल दो इसकी सारी पहलवानी। चौधरी के कहने पर चौधरी के आदमी झुमरू को मारने के लिए बढ़े, मगर झुमरू ने देखते ही देखते चौधरी के सारे आदमियों को धूल चटा दी। ये देखकर चौधरी डर से वहाँ भागने लगा। झुमरू ने तुरंत चौधरी को पकड़ लिया। वह बोला, कुछ देर पहले तेरे बेटे और भतीजे को मारा, अब तेरी बारी है। इतना कहकर झुमरू ने चौधरी को भी बुरी तरह पीट दिया। चौधरी दर्द से कराता हुआ वहाँ से चला गया। शर्मिली बोली, अजी, ये आपको क्या हो गया? आप तो बेहद दुबले पतले थे, अचानक इतने तगड़े कैसे हो गए? झुमरू बोला, ये सब डॉक्टर मुरारी की दवाई का कमाल है। अब मैं हमेशा ऐसे ही रहूँगा, सारे गाँव वालों का जीना हराम कर दूँगा। तभी दवाई का असर खत्म हो गया और झुमरू अपनी पहली जैसी अवस्था में आ गया। शर्मिली बोली, अरे, ये तो आप बिल्कुल पहले जैसे हो गए। झुमरू बोला, नहीं नहीं, मैं पहले जैसा नहीं होना चाहता, अभी भी दवाई है मेरे पास। झुमरू शीशी निकालकर पीने ही वाला था कि तभी डॉक्टर मुरारी वहाँ आ गए। डॉक्टर मुरारी बोले, अरे भैया, ये क्या कर रहे हो? इस दवाई को मत पियो। झुमरू बोला, अरे नहीं, इस दवाई की वजह से आज मैंने उन सबको धूल चटा दी जो मेरा मज़ाक उड़ाते थे। डॉक्टर मुरारी बोले, अरे झुमरू भैया, कल पूरी रात इस दवाई को घर में ढूंढता रहा, लेकिन जब सुबह मुझे पता चला कि तुमने सबको पीट दिया तो मैं समझ गया, दवाई तुमने पी ली है। ये दवाई वैसी नहीं है जैसा तुम समझ रहे हो। झुमरू बोला, अरे दूर हट जाओ डॉक्टर मुरारी, तुम मुझे इस तरह की दवाई बनाकर दो। डॉक्टर मुरारी बोले, झुमरू, मैं तुम्हें यही बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ये दवाई सिर्फ़ कुछ देर के लिए इंसान का थोड़ा सा आकार और मसल बना देती है, लेकिन ताकत नहीं दे सकती। झुमरू बोला, आप कहना क्या चाहते हैं? डॉक्टर मुरारी बोले, वही जो तुम सुन रहे हो, इसे पीने से सिर्फ़ तुम्हारे मसल और तुम्हारी लंबाई थोड़ी बढ़ेगी, लेकिन जिन गाँव वालों को तुमने पीटा है वो तुम्हारी खुद की ताकत है झुमरू। झुमरू बोला, मैं नहीं मानता, अगर ऐसी बात है तो मुझे इतना गुस्सा क्यों आ रहा था? दोस्तों, इस घटना के बाद झुमरू का आत्मविश्वास हमेशा के लिए बढ़ गया। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो बेल का आइकन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरी आने वाली सारी कहानियाँ आप तक सबसे पहले पहुँच जाएगी। Thanks for listening.